आज हम बनाएंगे दही और बेसन से बहुत ही मज़ेदार recipe जो सबको पसंद आए। तो यहाँ पर हम एक कटोरी दही का इस्तेमाल किए हैं और एक कटोरी बेसन का इस्तेमाल किए हैं। वज़न में ये सौ सौ ग्राम है, आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले एक बाउल लेंगे और उसमें हम एक कटोरी बेसन को डालेंगे और इसमें हम आदि लहसुन, जीरा और मरीच का ये पेस्ट बनाए हैं। तो इसमें हम थोड़ा सा भी डालेंगे और बाद में इस मसाले को फिर से यूज करेंगे, इसी में यूज होगा। तो यहाँ पर इसमें हम हल्दी डाले हैं और यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक इसमें डालेंगे और यहाँ पर मिर्ची का थोड़ा सा पाउडर डालेंगे। तो यहाँ पर हम पानी डालकर इसे गाढ़ा पेस्ट हम बनाकर तैयार करेंगे। तो इसमें हम धीरे धीरे पानी डालेंगे, नहीं तो मेरा पेस्ट जो है पतला हो जाएगा। तो यहाँ पर हमको बहुत अच्छी तरह से इसको फेंट देना है, जिससे कि मेरी जो recipe है वो बहुत ही सॉफ्ट और मुलायम बनकर तैयार हो। तो जितना ही इसको फेंटेंगे उतना ही इसका अच्छा मज़ेदार recipe बनकर तैयार होगा। तो इस तरह से हम दो तीन मिनट इसको अच्छी तरह से फेंट चुके हैं। तो यहाँ पर हम कढ़ाई बैठाए हैं, उसमें हम डाले हैं सरसों तेल और सरसों तेल जब तक गर्म हो रहा है तब तक हम इसको फेंटते रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए सरसों तेल गर्म हो चुका है और इसमें हम छोटे-छोटे बेसन को इसमें डाल रहे हैं। तो डालकर इसका हम एक बरी तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर हम सारे पेस्ट को इसमें धीरे-धीरे डालेंगे। आप छोटा भी बना सकते हैं, बड़ा भी बना सकते हैं, कैसा भी साइज ले सकते हैं। तो इसको हम डाल चुके हैं और यहाँ पर देखिए मेरा एक तरफ लाल हो चुका है। तो इसको हम ऐसे पलटते हुए चलाएंगे जिससे कि चारों तरफ से ये लाल हो जाए। तो इस तरह से हमको बरी बना लेना है। तो यहाँ पर हम बना रहे हैं दही वाला कढ़ी। ये बिहार में बहुत फेमस है और इसको एक बार बनाकर खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। इसे रोटी पर खाइए, चावल पर खाइए, बहुत ही मज़ेदार होता है। ये बिहार में बहुत ही मशहूर है। तो इसको हम लोग बेसन से बनाते हैं, आप दाल का भी, चना का दाल का भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम बड़ा बड़ा निकाले थे और देखिए थोड़ा सा हम उसमें पानी डालकर बेटर को पतला कर लिए हैं और इस तरह से हम इसमें पतला पतला डालेंगे जिससे कि ये मोची की तरह तैयार हो। आप छोटा छोटा बूंदी की तरह बना सकते हैं। एक कढ़ी होता है बूंदी वाला, तो हम इसको पतला पतला लंबा लंबा सा बनाए हैं, जिससे कि जो कढ़ी है उसके ऊपर ऊपर ये रहेगा तो अच्छा ही लगेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर इस तरह से आप भी बना लीजिएगा। तो Doston Agar aapko video pasand aaye toh LIKE aur COMMENT ज़रूर करें और अगर चैनल पर मेरे आप लोग नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आपके तरफ ये क्या बोला जाता है इसको कमेंट ज़रूर करके बताइएगा। तो यहाँ पर इस तरह से हमको चला लेना है कि सब तरह से ये लाल हो जाए। तो यहाँ पर देखिए हम चलाते हुए इसको लाल कर लिए हैं और इसको निकाल लेंगे। तो इस तरह से बनाने पर बहुत ही स्वादिष्ट मेरा कढ़ी बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर हम इसको निकाल लिए हैं। अब आता है बेटर की बारी। तो यहाँ पर बेसन बच गया है, आधा का बनाए थे, और उसी में हम डालेंगे दही। तो इसमें थोड़ा दही खट्टा होता है तभी मज़ा आता है। आपके पास जैसा दही हो वैसा को बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसमें हल्दी पाउडर डाले हैं। अब डालेंगे थोड़ा सा मिर्ची का पाउडर और जो आदि लहसुन और मिर्चाई का जो पेस्ट जीरा मिर्च का था वो भी डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक हम डालकर इसको पतला एकदम बेटर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम सब मसाले को मिक्स किए हैं। ये डालने के बाद बहुत ही अच्छा कढ़ी का टेस्ट आता है और एक बार बना कर देखिए दोस्तों, मुंह से छूटेगा नहीं। तो इसको हम सारे को धोकर इसमें डाल लिए हैं और इसका हम एक पतला बेटर तैयार करेंगे। यहाँ पर सरसों के तेल में हम जीरा और मिर्चाई चटपत्ता का हम तड़का दे दिए हैं। आप इसमें प्याज लहसुन डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम इस बेटर को बहुत ही अच्छा पतला बनाकर तैयार करेंगे। कितना लोग क्या करते हैं कि कढ़ी बनाते समय बाद में नमक डालते हैं फटने के चलते। Doston एक बार ऐसे बनाकर देखिए, कढ़ी एकदम गारंटी है कि फटेगा नहीं। नीचे ही इसको बेटर तैयार कीजिए, उसमें सारे मसाले, दही और नमक सारे एक बार डालिए और डालकर मिलाकर और तब उसके ऊपर ये डाल दीजिए और सिर्फ चलाते रहिए दो दो मिनट के अंतराल पर, कभी भी आपका कढ़ी फटेगा नहीं। तो इस तरह से बनाइए, बहुत ही मज़ेदार कढ़ी बनकर तैयार होगा। यहाँ पर हम सारे लिक्विड को डाल दिए हैं और उसमें हम पानी डाल दिए हैं, जिससे कि ये पकने के बाद थोड़ा गाढ़ा हो जाता है, इसलिए हम इसको थोड़ा पतला ज़्यादा करेंगे।
और यहाँ पर हम उसमें जितना हम बरी बनाए थे वो डाल लिए हैं और डालते हुए चलाएंगे। तो देखिए यहाँ पर चलाते चलाते मेरा कढ़ी में उबाल आ गया है। तो इस तरह से हम दो दो मिनट के अंतराल पर ही चलाएंगे, हमेशा नहीं चलाएंगे। ये कढ़ी फटता नहीं है, बिना मन के भी आप बनाते रहिए, कभी नहीं फटेगा। सात आठ मिनट में कढ़ी बनकर तैयार हो जाता है। तो यहाँ पर चलाते चलाते मेरा कढ़ी तैयार हो गया है और ठंडा होने पर ये गाढ़ा और होगा। तो यहाँ पर वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।